दादी माँ के बताए हुए बहुत ही काम आने वाले आसान kitchen tips ज़रूर देखें। नंबर एक, मोटापा कम करने के लिए इलायची का सेवन करें। सुबह का यह तरीका आएँगे काम। इलायची और नींबू का मिश्रण भी पेट की चर्बी कम करने में मददगार हो सकता है। इसके लिए इलायची को पानी में उबाल लें और इसमें ताज़ा नींबू का रस निचोड़ लें। सुबह खाली पेट इसको पीने से मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने, बॉडी को डिटॉक्स करने और इन्फ्लेमेशन को कम करने में मदद मिल सकती है। नंबर दो, हमारे शरीर में दो तरह का कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है, गुड कोलेस्ट्रॉल और बैड कोलेस्ट्रॉल। सुबह खाली पेट अमरूद की पत्तियाँ चबाने से कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने में मदद मिल सकती है। नंबर तीन, शहद कभी न खराब होने वाला एक सर्वगुण संपन्न खाद है। इसमें खराब बैक्टीरिया को मारने की शक्ति होती है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पेट और गले की जलन से राहत दिलाते हैं। इसका इस्तेमाल करने के लिए आप दो चम्मच शहद को एक गिलास पानी में अच्छी तरह मिलाकर पिए। अगर आप खाली पेट इसका सेवन करते हैं तो ज़्यादा फ़ायदा होता है। नंबर चार, गर्दन के पीछे दर्द का उठना रीढ़ की हड्डी कमज़ोर होने की निशानी है। नंबर पाँच, एक आलू को कद्दूकस कर लें। इसमें एक चुटकी हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाने से रंग गोरा होता है। नंबर छः, गुर्दे के दर्द में पानी ज़्यादा पिए, इससे आराम मिलता है। नंबर सात, पतले बालों को घना करने के लिए चाय पत्ती के पानी में आंवला पाउडर मिलाकर बालों में लगाने से बाल तेज़ी से बढ़ते हैं और बालों का झड़ना रुक जाता है। नंबर आठ, बासी रोटी खाने से दिमाग तेज होता है। नंबर नौ, आंवला पोषक तत्वों का पावर हाउस होता है। इसे खाने पर शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी कि इम्यूनिटी मजबूत होने में मदद मिलती है। आंवला एंटीऑक्सीडेंट्स और विटामिन सी से भरपूर होता है। इसे खाने पर ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस कम होता है, सेलुलर डैमेज कम होता है और शरीर इन्फेक्शन से भी बचा रहता है। रोज़ाना कच्चा आंवला या फिर आंवले का मुरब्बा खाया जाए तो पेट की दिक्कतों से लेकर स्किन और बालों तक को फ़ायदा मिल सकता है। आंवला खाने का एक फ़ायदा यह भी है कि विटामिन सी से भरपूर होने के चलते आंवला मेटाबॉलिज्म को फ़ायदे देता है और वेट मैनेजमेंट में मददगार है। इससे शरीर में एनर्जी भी बनी रहती है। नंबर दस, बालों को कभी भी गर्म पानी से नहीं धोने चाहिए, क्योंकि इससे बाल कमज़ोर और दो मुँहे हो जाते हैं। नंबर ग्यारह, खाना खाते समय कांच या कंकड़ खाने में आ जाए तो इसबगोल भूसी गर्म दूध के साथ तीन समय सेवन करें। नंबर बारह, तुतलापन दूर करने के लिए रात को सोने से पाँच मिनट पहले दो ग्राम भूमि फिटकिरी मुँह में रखें। नंबर तेरह, बालों को सफ़ेद होने से रोकने के लिए एक कप नारियल का तेल लें और उसमें एक मुट्ठी करी पत्ते डाल दें। इन्हें आठ मिनट के लिए उबालें और फिर ठंडा होने दें। इसे हर दूसरे दिन अपने बालों में लगाएँ और स्कैल्प की मसाज करें। नंबर चौदह, चंद दिनों में पेट के अंदर करने के लिए तीन औषधि का कारगर चूर्ण बनाएँ। तीन चम्मच अलसी के बीज, दो चम्मच जीरे, दो चम्मच अजवाइन को लें। अलसी का बीज सीका होना चाहिए। अब इन तीनों को अच्छी तरह से मिलाकर पीस लें। चूर्ण तैयार होने के बाद सुबह और शाम इस चूर्ण का सेवन करें। यह पेट की चर्बी को तेज़ी से पिघलाता है। नंबर पंद्रह, कच्चे बादाम और अंडे की जर्दी बालों के लिए सबसे अच्छा कंडीशनर है। इससे बाल लंबे, घने और मुलायम होते हैं। नंबर सोलह, दूध जलेबी खाने से शरीर को ताकत मिलती है। नंबर सत्रह, लगातार आने वाली खांसी को रोकने के लिए शहद का उपयोग करें। एक चम्मच शहद लें। इसे गर्म पेय में मिलाने से आपके गले को आराम मिलता है और खांसी भी कम होती है। सोने से पहले शहद लेना विशेष रूप से प्रभावी होता है। गर्म तरल पदार्थ पिए। गर्म चाय या चिकन सूप जैसे गर्म तरल पदार्थ पीने से नाक की भीड़ में सुधार होगा और सर्दी के लक्षणों से भी राहत मिल सकती है। नंबर अठारह, उबले चावलों के पानी से सात दिन मुंह धो लो। चेहरे का सांवला रंग दूध जैसा सफ़ेद हो जाएगा। झुर्रियाँ और झाइयाँ भी इससे दूर हो जाएंगे। नंबर उन्नीस, गाय के दूध में थोड़ा सा जायफल डालकर चेहरे पर लगाने से पिंपल्स तेज़ी से ख़त्म होने लगते हैं। नंबर बीस, सोयाबीन का सेवन करने से किसी भी तरह की कमजोरी दूर हो जाती है। नंबर इक्कीस, जवान रहने के लिए प्रतिदिन एक आंवला जरूर खाएं। नंबर बाईस, खाने के बाद सौंफ का सेवन करने से खाना अच्छे से पचता है। सौंफ, जीरा और काला नमक मिलाकर चूर्ण बना लीजिए। खाने के बाद हल्के गुनगुने पानी के साथ इस चूर्ण को लीजिए। यह उत्तम पाचक चूर्ण है। नंबर तेईस, गर्म पानी क्यों पीना चाहिए? पानी को उबाल लेते जब उसका चौथा हिस्सा जल जाए, अर्थात तीन हिस्सा पानी ही बचे तो ऐसा पानी पीना श्रेष्ठ है। ऐसा गर्म पानी का सेवन हमारे शरीर के वात, कफ और पित्त तीनों ही दोस्तों को ख़त्म करता है। सुबह खाली पेट और रात्रि खाने के बाद गर्म पानी पीने से पेट की सभी समस्याएँ खत्म होती है और गैस जैसी समस्या निकट भी नहीं आती है। नंबर चौबीस। खाना बनाने के बाद खाली चूल्हे पर तवा न रखें। गैस बंद करने के बाद तवे को चूल्हे से उतार कर रखना चाहिए। नंबर पच्चीस। खाने वाला चूना एक ग्राम को एक केले में रखकर प्रतिदिन भूखे पेट खाने से कुछ ही दिनों में पीलिया रोग ठीक हो जाता है। पका हुआ केला और शहद मिलाकर खाने से भी पीलिया रोग ठीक होता है। नंबर छब्बीस। अगर आप तेल से नाक पर मसाज करते हैं तो इससे डिप्रेशन दूर होता है। नंबर सत्ताईस। अगर आंखों से पानी आता है तो समझ लीजिए कि आपकी आंखें कमज़ोर हैं, इसलिए तुरंत डॉक्टर को दिखाएं। नंबर अट्ठाईस। दांतों से नाखून काटने से दिमाग कमज़ोर होता है। नंबर उनतीस। अपने चेहरे को चमकदार और बेदाग बनाने के लिए रात में सोते समय नारियल तेल से पाँच मिनट मसाज करें। नंबर तीस। सुबह का नाश्ता नहीं करने से इंसान का शरीर फूलता है और हाजमा भी खराब हो जाता है और शरीर कमज़ोर हो जाता है। नंबर इकतीस। कच्चा पनीर खाने से दिमाग तेज होता है और पनीर में पाए जाने वाला विटामिन बी हमारी याददाश्त को तेज करता है। नंबर बत्तीस। अगर आप टॉयलेट जाते समय दांतों को दबा कर रखते हैं तो वह मजबूत रहेंगे और आपको कभी भी लकवा नहीं होगा। नंबर तैंतीस। दूध में हल्दी मिलाकर पीने से नींद अच्छी आती है और शरीर के इन्फेक्शन का सामना करने में मदद मिलता है। नंबर चौंतीस। रोज़ाना खाना खाने के बाद छाछ पीने से कोई रोग नहीं होता है, साथ ही चेहरे पर चमक भी आ जाती है। नंबर पैंतीस। गर्मी के मौसम में आपको रोज़ाना कम से कम तीन लीटर पानी पीना चाहिए। पानी आपकी बॉडी से टॉक्सिन को बाहर निकालता है। आपको हाइड्रेट रखने के लिए नारियल पानी, तरबूज और अन्य फलों का ताज़ा जूस भी पीना चाहिए। आप पानी की कमी पूरा करने के लिए अपनी डाइट में दही और छाछ भी शामिल कर सकते हैं। नंबर छत्तीस। गैस की तकलीफ से तुरंत राहत पाने के लिए लहसुन की दो कली छीलकर दो चम्मच शुद्ध घी के साथ चबाकर खाएं, इससे फ़ौरन आराम होगा। मेरी टिप्स यहाँ पे ख़त्म हुई। मेरी टिप्स आपको कैसी लगती है ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। फिर हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, बहुत ही ख्याल रखें। धन्यवाद।